आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, आज के हमारे इस वीडियो में हमसे बोला है कि हमें क्या लिखना है, ट्रूथ वैल्यू, ठीक है, of the following compound statement. ठीक है, तो हमारा स्टेटमेंट क्या दिया हुआ है, five plus five equals to eleven और four plus eight equals to thirteen. ठीक है, अब यहाँ पे हम देखेंगे हमें क्या लिखना है, ट्रूथ वैल्यू। तो हमारा कंपाउंड स्टेटमेंट क्या होता है, दो कंपोनेंट स्टेटमेंट से मिलकर बना होता है। तो इसका फर्स्ट कंपोनेंट स्टेटमेंट पी क्या हो जाएगा यहाँ से, five plus five equals to eleven. ठीक है, सेकंड हमारा क्या हो जाएगा कंपोनेंट स्टेटमेंट, क्यू आएगा हमारा यहाँ से four plus eight equals to thirteen. ठीक है, और ये कनेक्टिंग वर्ड यहाँ पे क्या है, और है, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं। ठीक है, अब अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, five plus five equals to eleven, लेकिन फाइव प्लस फाइव हमारा क्या होता है, टेन होता है, जो कि इलेवन के इक्वल नहीं है। ठीक है, सिमिलरली हमारा फोर प्लस एट क्या होता है, फोर प्लस एट होता है हमारा ट्वेल्व, जो कि थर्टीन के इक्वल नहीं है। तो यहाँ से हम देखें तो ये स्टेटमेंट हमारी क्या हो गई, फॉल्स हो गई। सिमिलरली ये स्टेटमेंट भी हमारी क्या हो गई, फॉल्स हो गई। ठीक है, अब यहाँ पे अगर हम देखें कंपाउंड स्टेटमेंट क्या हो गया, अब यहाँ पे ये किससे कनेक्टेड है, और से कनेक्टेड है। तो और में क्या होता है कि जब तक तुम्हारा एक भी ट्रू होता है, या पी अगर तुम्हारा ट्रू हो या क्यू तुम्हारा ट्रू हो, कोई भी अगर एक तुम्हारा ट्रू है तो हमारा ओवरऑल स्टेटमेंट क्या होगा, ट्रू ही आएगा। लेकिन इस केस में क्या है, हमारा पी स्टेटमेंट भी फॉल्स है और क्यू स्टेटमेंट भी फॉल्स है। तो हमारा रिजल्टिंग स्टेटमेंट क्या आ जाएगा, हमारा रिजल्टिंग कंपाउंड स्टेटमेंट की ट्रूथ वैल्यू क्या आएगी, फॉल्स आएगी। ठीक है, तो ये क्या आ गया हमारा रिक्वायर्ड सॉल्यूशन। ठीक है, हमें ट्रूथ वैल्यू बतानी थी, ये हमारी ट्रूथ वैल्यू आ गई। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।